यह विद्धी उजहारों साल पुरानी है द्यान की तक्निक की यह हो यैं इसको सफब्स रूप से कहा जाए तो म्हादिर जब आसन लगाते समादी में मिलन प्योग करते हैं यह बान के रखे जब श्री हरी योग निध्रा में या तो भी इसी वीधी का अपयोग है को भरमाजी द्वारा भी इसी वीधीका इपयोग है अब ये है आज अरों साल पुरानी नहीं ये अनंत साल पुरानी आदी अनादी कास से जीवित है ये भी लेकिन मनुष्य दुआरा इसको सबन्जना थोड़ा जटी लो जाता है क्योंकि इसमें कोई सापिक शवर्य को नजर नहीं आता है लोगों को कभी खबी लेकिन अगर इसको मात्य मना के कोई साथक अपने गंतव इस्तान तो पोह जाता है तो कोई हानी नहीं बिल्कुल ये आपको अपने लक्षमें पहुशाने में बिल्कुल सम्रत है बिल्कुल सम्रत है या आपको अपने यथा उच्छित स्थान तो पहुचा देगे जहां पुर जियावीदी जो अनत साल से है, अजारों साल से, इसका वर्णन है, देखिए, यह कोती है, मनुष्य के बीतर बैथी, स्वांसों की माला, डिसको प्राण जाब भी कहा गया है, स्वांसों का जार भी कहा गया है, और अनिग और श्युवने इसका हिस्वामाल किया है, जो की अन एकादी ऐसी चीजों का इस्तमाल करता है जो उसकी ये सहज उपीप दो जाती है अब आपको ध्यान रखना है कि इसका उप्यूग केसे करते हैं किवल उप्यूब जानना ही है कि इसको इस विधी पर मान लेना है अगर मान लोगे त्वकात का जो यता उचित मुटक्षे निर्धारित किया हुआ है वहां तक निष्चित ही पहुचना बिल्फुल निष्चित हो जाएगा केकर केवल केकी इसटीज को मानना है आपको व्यूप ओं कुछ इन इसमे ज्यादा जटिल्टा ये लानी है इसमें ज्यादा तरक वी तरक नहीं करने है कि यह से क्यों और इसमें कुछ संद्ध रोप्य गैर्शा की संद्ध कहा उपाधी भी है अबी भी स्वासू की माला इस चीज पर हम बात करेंगे विशीश रूप से बहुत से प्रहर रूप से पैकि यह बहुत अनंच शौरानी विथी है स्वासू की है कि इसमें जू नाम सिम्रन होता हुँ स्वासू को आधार मणा कर क्या जाता है स्वास dripping कहा जाता है कि एकनी एंगनों है कि इसको एक-बार भी विर्थ ना जाने तशान यह एक बार भी यह बाबी उरुत के security से कि इसमे प्रतिपल भगवान का ही सुम्रण हो smile और किसी चीज का इसमें कोई विचार, कोई भूंबर्द इस चीज ने नहीं होना चाहिए इसका विरूत किया गया है एक बार भी इसमें इस स्वास को विर्थ जाना नहीं चाहिए कभी तार्जी ने इसका विशेश रूप से वनन किया है नाम जप्पे कि स्वासों को आप बिल्कुल विर्थ ना करें जब तक जीवित है स्वासों को इतना जपे इतना रट कि आप इस स्वासों में घुरी मिल जाए और एक बार भी इसको विर्थ ना करें दूसरी बार इसको सर रोप से अगर आपको जानना है अगर इसको करना है तो यही होता है कि आपका ध्यान बार-बार आक्रशित किया जाया आपकी स्वांसों पर बार-बार आक्रशित करना पड़ेगा उस विद्धी को बार-बार उस जगी लगाना पड़ेगा अब meditation में 아कसर किया जाता है जयसे कि राम का बगते हैं पुई क्रिश्न का बगते हैं अब जैसे मानली जो बहुत ही बोड़ा क्रिश्न बगते हैं तो उसकी बुद्धी में केवल क्रिश्न की छवई छायुफी रेगी छवई यूझा उनका इस्त्र ही बनता रहेगा उसकी मस्तिक्ष कंदर उसकी विचार कंदर उस साधक तो लुद मेडिटेशन में भी केवल उसी खाई सवरूप ध्यान करते हैं उसी खाई नाम लेते रहते हैं अब आपको करना यह है कि आपनी स्वासों पर ध्यान जावे स्वासों पर ध्यान जावे स्वासों पर ध्यान जावे तो उसी में उसका रह्मन है जो आपके इस्टे उसी में उसका रह्मन है इतना ध्यान रखे उसका रह्मन इस्थानी उसी स्थल में एक आ गया है कि यह हर्दी स्थल है जहां पर वे इस्थित है और प्रानों की द्वार उसका जाप किया जाता है, उसका नाम, उनके नाम को पकड़ा जाता है। अगर उन ये नाम को किसी भी सादक में पकल लिया बहुत विशेश रूप चाँ तो फिर वह कभी जाने वाले नहीं। इस विशेश रूप से शिधी का सुम्रन करते वे, जब तक भीतर से ये पूरा रमन नहीं करेगी, जब तक पूर रूप से जब ये विले नहीं होगा भीतर, तब तक सत्य प्रकट होने से तोड़ी शंखा रखे, कि हाँ ये सत्य प्रकट होगा, एसे नहीं हो जब तर्वकल ग्रूप से Smells आँनो ट्रुखत्टप से लिए अंदर प्रकटगी हो यानि पहतर्वंइन स्वांस एतना भर्च DU P से कि परति पलूशी का दृष्टान दोतार है परति पलूशी का दृष्टान दोतार है पर्वु ने मुझको एसे इस ठरी पर खड़ा क्या वीचू बीच में चार अमने चारो तरफ उसकी कि दिश्टी मात्र में हूं और चारो तरफ उसी का अपर्सार और जीव में अप्रानी में उसी काईबास से बुद्धी में ये बढ़ इसपर्ष्ट हो जाए कि ये सत्य है ये बिलकुल ही सत्य है कि प्राणी मात्र में इस परमेश्वर कावास है लेकिन अब अज्ञान के कारण क्या होता है कि प्राणी अपन को मुल्ततव न मानकर जो शाररिक बढ़ पर उसने अपन के जो जो टृओी इसताविद कई हुई है अपना रुद्फबा इसताविद किया हुआ है कि में ये प्रतपरासिन हो ये हूमित वो अज्यान के कारण Ladka सत्य मान भीड़ता है लेकिन जब ये अज्यान का थे बाड़ता है कोई कोई इतने इज्यान होता है कि जो फ्रम कि श स्विकार करते हैं तो चीज ए सविकार करने आप जो कर नहीं जाने वाला इस धरा पर हिवीगा इतना अज्ञान होने से मान कच मिवद्धार कभी नहीं होने वाला इसलिए इसको स्विकार कब बिया जाए जो चीज है। प्रगू है या इस अंसार में इसको चलाए माइं करने वाला ही प्रगू है उसका ये नाम आत्राम प्रिश्म खुदा जो भी जत्त है वो है उसका नाम केवल और केवल स्वासों की भीतर जपना चाहिए वीदी क्या हो वीदी मैं आपको स्पुष्ट पताता हूं वीदी यही और आपकी स्वास जा रही है आपने कहा स्वास आ रही है वह आपकी स्वास जा रही है अब यह तो नोर्मल सी बाते आती हो जाती स्वास सब यह प्योंनेंगे हाँ यह तुम लेकिन इसको पेली एक इस्थान पर बेट के सही तरह से सुनिए इस पर ध्यान लगाने की कोशि इसकी भीतर से क्या शब्द उत्पन हो रहे कि नक्षिरों का मंत्र बंढ रहा है किस प्रकार से ये इस दोनी कर रहा है किस प्रकार से इसकी वाइब्रेशन हो रही है इसको बिल्ध गहन दोप से जानने की कोशिश कर अब जो अक्षेर उत्वन को रहा है विस्टhat्ष L.ses को आपका मुट रोड़ा है यहां यह यह मुंत्र है जो पीतर से आधी अनाधी कास से यह प्रकट रूप में यह बिलकुल प्रकट रूप में है अदी आनादीकार से जो ना तो मुक्सर बोला जा रहा है और ना ही इसी प्रकार से इसका उचारण होड़ा लेकिन ये किवन और किवन जैसे स्वांस चलती है और इसका उचारण भीतर से बाहर से अपना आप सवत होता है इस तीज को इस पर शूप से जानना होगा साधक को तो इसका दिरे-दिरे आपको ज्ञान होगा अब निरन प्रता से करता रहेंगे तो क्या करेगा यह आपके पीछे इपीछे जितने भी जन्मों के पात्रम में उसको काटे गापके लिए नाम का सबसे प्रतम वहार ही आपक इसको दारण से मैं समझाता हूं जहां पर भगवान का वास होता है वे कभी भी इसे स्थाल में रहना पसंद ने करते जा गंदगी हो सब से पेने स्वच्चता जरूरी इस इस्तान के विया आपके पापकर्म को दोएगा बिल्कुल नाश करतेगा नहीं चाय कितने ही वर्षुकत कितनी पीडियों कि हो कितने ही जन्म कि हो वह दूर्पिश्र भवान उसको खतम कर देगा आपको एक दम निस्चले पुंपवित्र गंगा की तरह एक दम अन्रत की तरह कर देगा तद प्राथ उस नाम से फिर बार में पुणिया आप कमाने लगेगे इस समाल में तरक्की करने लगेगे दीरे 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 आपको पता नहीं चलेगा आपके दिन कैसे पनड़ जाएंगे इस प्रकार बाने इस प्रकारी माने इस चीज़ को जे साय वेस्ता निरन प्रत्वार नेकिन थोड़ा देरी और प्रभू पेज्टना विश्वास इतना डिग विश्वास अटूट विश्वास और इसी श्रदा उत्पन कर ले अपने बीतर उसके रमनी उजाएंगे उसके रूप से बीतर से एक एक शब्द पर एक एक स्वास पर उस्ता नाम हो जाए इस प्रकार से आप उस चीज़ को समझना पड़ेगा यह चीज बहुत आवश्य के आप इस चीज को करें और इस शब्द को भी जानना है बस और कुछ नहीं है जो भीतर समाया रोठा तो आपको यह वीडियो किसा लगा जरूर रमे जानकारी दे अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें और शेर किजा हमार चैनल आत् जानकार किजिए